हेलो फ्रेंड्स क्यान श्टूडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे दोस्तो यदि आप मेरे चनल से जूलना चाहते हैं तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक चरूर करें दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि गले का कैंसर होता है तो फिर इस कैंसर के होने के पीछे ऐसे कौन से कारण होते हैं जो कि आपके गले को प्रभावित करते हैं और कैंसर का कारण बनते हैं दोस्तो सबसे पहली बात होती है गले के कैंसर के कारण का अत्यतिक तंबाकू का सेवन और धूमरपान करना तता अत्यक सराप पीना गले में कैंसर पैदा कर सकते हैं कई रासाइनिक पदार्थ जैसे की कोलतार, एसबेस्टस, बिनायल क्लोराइड, बेंजीन, कैडमियम और सेनिक जैसे पदार्थ भी गले का कैंसर उत्पन करने में बहुत ही ज़्यादा असरदार होते हैं इनकी बज़े से भी किसी व्यक्ति को गले का कैंसर जो हो सकता है दोस्तों कई कारखावनों में इन पदार्थों के संपर्क में प्रते दिन आने से कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है इसी तरह के इसी तरह से जो खादे पदार्थ होते हैं जो गले में जलन पैदा करते हैं या फिर तीछ लगते हैं तो इस तरह के खादे पदार्थ भी कैंसर पैदा कर सकते हैं और इसके अलाबा जो पैकेट पैकेट चीजें होती हैं जो पैकेट में बंद आती हैं उनमें भी कई तर है कि ऐसे केमिकल्स मिला जाते हैं जिसे वो अधिक लंबे समय तक खराब ना हो और यदि आप इनकी एक्सपारी डेट की चीजों का सेवन करते हैं और अधिक तर ऐसा ह होता है आपके साथ तो फिर यह भी एक कारण हो सकता है कि आपको गली का कैंसर हो जाए दोस्तों अध्यतिक मात्रा में प्रदूशन भी गले एवं कई प्रकार के अन्य कैंसर पैदा करता है दिबबंध खाद्दे और क्रत्रिम रंग तथा रसायनों का सेवन भी कैंसर होने की संभावना को बगाता है सीतल पे पैपसी कोक आधी का अधिक यदि आप सेवन करते हैं तो यह भी आपके लिए काफी खतरनाक हो जाता है इसके लाब दोस्तों कुछ अनुवानसिक के लक्षन और कारण भी होते हैं जो की कैंसर होने में सहायक होते हैं दिखा गया है कि य यह भी एक कारण हो सकता है किसी भी व्यक्ति को गले का कैंसर होने का तो दोस्तों यह थे कुछ सामाने से कारण उमीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए औ बेल आइकन को भी दवाईए ताकि इसी तरह की वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके